हेलो गाइस, स्वागत है आपका testpaperlive paramedical classes में और लेके आ गए हैं आप लोगों के लिए एक और वैकेंसी अपडेट, एक और गुड न्यूज़। बिल्कुल सही सुना आपने यहाँ पे। तो सारी जानकारी की हम यहाँ पे बात करेंगे कि कहाँ पे वैकेंसी है, कितनी पोस्ट हैं, पोस्ट का नेम क्या है, किस तरीके का जो आपका ग्रेड पे है वो होने वाला है। इसके साथ में हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पे सिलेबस क्या होगा, ठीक है, NOTIFICATION कब, कैसे जो फॉर्म्स हैं वो आप अप्लाई करोगे, क्या क्या रिक्रूटमेंट्स हैं, वो सारी चीज़ों की हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक मेरे साथ में ज़रूर बने रहना, सारी चीज़ों को अच्छे से देखना है, समझना है और यदि आप एलिजिबल हैं तो अपना फॉर्म फिल करना है और अच्छे से अपना एग्ज़ाम देना है क्योंकि बहुत अच्छी पोस्ट है यहाँ पे। चलिए तो हम यहाँ पे बात करते हैं आपका SGPGI Lucknow, Lucknow का जो NOTIFICATION है वो आउट हो चुका है। तो गाइज बिल्कुल भी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है और यदि हम कहें कि भाई डेट कब से स्टार्ट होने वाले हैं तो उसका जो डेट है वो भी डिक्लेयर नहीं हुआ है, जल्दी डिक्लेयर हो जाएगा। उसके लिए आप आ, साइट को विजिट करते रहें, साइट को आप बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। इसके अलावा सीआरटी, सीआरटी का मतलब है कि यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम होने वाला है, कोई भी रिटर्न वाला जो फंडा है वो बिल्कुल भी नहीं है। देखिए तो हम यहाँ पे बात करते हैं कि कौन कौन सी पोस्ट है। सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे रेडियोलॉजी टेक्नीशियन की, जहाँ पे 15 पोस्ट है, ठीक है। 15 पोस्ट टेंटेटिव है बट ऑलमोस्ट आप इसको मान के चलें। और यहाँ पे ग्रुप सी, यहाँ पे आपको जो पे मिलने वाला है वो लेवल 6 का ग्रेड पे मिलने वाला है, ठीक है। इसके अलावा और भी हैं। दूसरा पोस्ट है आपका टेक्नीशियन का ही है बट वो रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन का होगा और रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन के अंदर भी जो ग्रेड पे आपको मिलेगा वो कितना मिलेगा, आपको लेवल 6 का जो ग्रेड पे है वो मिलेगा और ये भी हमारे ग्रुप सी के अंदर ही काउंट होने वाली है। इसके अलावा जो तीसरी पोस्ट होगी वो होगी न्यूक्लियर मेडिसिन टेक्नोलॉजिस्ट के लिए। इनकी टोटल पोस्ट हैं 7, जो टेंटेटिव हैं 7 पोस्ट हैं। यहाँ पे जो ग्रेड पे है वो होगा लेवल 5 का ग्रेड पे और ये जो है ये भी ग्रुप सी के अंदर ही काउंट हो गए। तो बेसिक तीन तरीके से पोस्टें हैं आपके यहाँ पे। एनएमटी क्या हो गया, एक हो गया रेडियोथेरेपी का और एक हो गया रेडियोलॉजी का, ठीक है। तो जिस भी तरीके की जो भी आपकी एलिजिबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे फॉर्म कर सकते हैं। अब सबसे बड़ी बात आती है यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस की, कि फ़ीस कितनी है। तो SGPGI ने बिल्कुल ध्यान रखा है सभी लोगों का, कोई ज़्यादा फीस आप लोगों की नहीं रखी गई है। यदि हम यहाँ पे you are general category की बात करें तो नॉर्मल जीएसटी वगैरह लगा के 1180 फीस होगा और यदि ओबीसी और जो ईडब्ल्यूएस है उनका भी ऑलमोस्ट दोनों का सेम फीस है। बट यदि एससी एसटी की बात की जाए तो यहाँ पे आपका फीस होगा 708, ठीक है। तो ये कोई ज़्यादा फीस नहीं है, आराम से आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। चलो तो अब दिक्कत आती है एलिजिबिलिटी की कि क्या हम एलिजिबल होंगे, क्या हम यहाँ पे इस वैकेंसी के अंदर बैठ पाएंगे। तो देखते हैं बैठ पाओगे या नहीं। सबसे पहले नॉर्मल टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ आपको चाहिएगा, जो भी रिकग्नाइज्ड बोर्ड है जहाँ से भी आप रिलेट करते हैं वहाँ से। उसके अलावा डिप्लोमा टू इयर्स कोर्स, ठीक है, रेडियोग्राफी के अंदर किसी भी रिकग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से दो साल का डिप्लोमा और उसके साथ में आपको एक साल का जो एक्सपीरियंस है वो चाहिए, ठीक है। दूसरा है कि बीएससी, यदि आपके पास में डिग्री है तो डिग्री के साथ में आपको किसी भी कोई एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, ठीक है। यानी कि बात सेम ही आ जाती है कि भाई आप दो साल डिप्लोमा करके एक साल कहीं पे वर्क कर लो, ठीक है। तो डिप्लोमा के साथ में वन ईयर एक्सपीरियंस, बट यहाँ पे बीएससी के साथ में आपको कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं यहाँ पे रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन के लिए कि यहाँ पे क्या चाहिए होगा। ट्वेल्थ बोर्ड सेम, ये सबके अंदर सेम है, ट्वेल्थ तो भाई चाहिए ही चाहिए, है ना, ये तो जाहिर सी बात है, इसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। उसके अलावा सेम वही है, यहाँ पे आपका जो डिप्लोमा है वो रेडियोथेरेपी से होना चाहिए, ठीक है। दो साल का डिप्लोमा और same as radiotherapy technician one year experience चलेगा। इसके अलावा आपको बीएससी ऑनर्स यानी कि रेडियोथेरेपी में यदि आपने डिग्री कर रखी है तो आप डिग्री के साथ में भी फॉर्म फिल कर सकते हैं, बट यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस आपको नहीं रिक्वायरमेंट है। चलो जी, बहुत अच्छी बात हो गई है तो हमारे पास में। अब हम बात करें कि क्या-क्या चाहिएगा हमें, ठीक है, कि जब हम फॉर्म फिल करने बैठे हैं तो बहुत सारी चीज़ें रखनी होती है ना, तो क्या-क्या आपको पास रखना है। सबसे पहले रिसेंटली जो आपके कलर फोटोग्राफ्स हैं उनकी रिक्वायरमेंट होगी, signature, mail ID, mobile number, आपका पर्सनल डेटा, आपके डॉक्यूमेंट, आपके सर्टिफिकेट, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, इसके अलावा जो भी आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट आपको ओबीसी, डब्ल्यूएससी में रिक्वायरमेंट होगी, एससी एसटी के अंदर रिक्वायरमेंट होगी, और जनरल के अंदर तो काउंट होता ही नहीं है, ठीक है। तो ये आपके जो डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट है आपको यहाँ पे चाहिएंगे सारे। अब देखो, अब बात आती है सिलेबस की। सिलेबस क्या होगा, है ना, पढ़ना भी तो है, तैयारी भी तो करनी है, तो तैयारी में क्या-क्या लिखना होगा। देखो जी भाई, किस किस की मेहनत कहाँ कहाँ पे स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेंगी चीज़ें। यहाँ पे टेक्निकल और नॉन टेक्निकल सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, है ना। टेक्निकल में तो खुश हो जाते हैं हम, नॉन टेक्निकल के अंदर प्रॉब्लम आती है। तो देखो टू आवर्स का ड्यूरेशन होगा, हंड्रेड मार्क्स के लिए आपकी जंग लड़ी जाएगी यहाँ पे। तो यहाँ पे टोटल सिक्सटी मार्क्स जो हैं वो तो होंगे आपके, यदि आप रेडियोथेरेपी के लिए दे रहे हैं तो रेडियोथेरेपी से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, और आप रेडियोलॉजी के लिए दे रहे हैं तो उससे यानी कि आपका जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे सिक्सटी मार्क्स के, ठीक है। उसके बाद में टेन मार्क्स होंगे जनरल इंग्लिश, टेन मार्क्स होगा जनरल नॉलेज का, ये सभी के अंदर कॉमन होगा। टेन मार्क्स है हमारे यहाँ पे रीजनिंग के। इसके अलावा टेन मार्क्स जो हैं वो होंगे किसके, आपके मैथमेटिकल एप्टीट्यूड यानी कि मैथ के, ठीक है।
और वही जिसका सबको सबसे ज़्यादा डर होता है नेगेटिव मार्किंग, तो बिल्कुल वन थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग है। तो गाइस बिल्कुल भी नेगेटिव मार्किंग नहीं करनी है, सबकी बहुत अच्छे से हमें क्या करनी है, प्रिपरेशन करनी है। चलिए उसके बाद में हम यहाँ पे बात करें कि मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो कितने होंगे, तो 50% तो general E W S O B C almost same, और S C S T category के अंदर यदि आप आते हैं तो यहाँ पे 5% कम, यानी कि 45%। तो मेहनत तो बराबर ही करनी है आपको। सिलेबस की बात करें तो सिलेबस के लिए वही आप वेबसाइट को देखते रहें, वेबसाइट आप विजिट करते रहें, तो जैसे ही एग्ज़ाम के आसपास जो भी समय होगा तो वहाँ पे सिलेबस को अपलोड कर दिया जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा। बट ऑलमोस्ट यदि हम बात करें तो सिलेबस तो सेम ही है, ठीक है। ऐसा तो होगा नहीं SGPGI के अंदर हमारी रेडियोलॉजी बदल गई है, कुछ अलग से आएगा, नहीं। जो हम नॉर्मल पढ़ते हैं, हमारी जो चीज़ें हैं, हमारे जो सब्जेक्ट्स हैं, उन पर ही हमको अच्छे से कमांड करनी है। बाकी ये हो सकता है कि कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स के बारे में वो सिलेबस के अंदर आ जाएं, तो आप अपने हिसाब से कि भाई रेडियोथेरेपी के अंदर जो ज़्यादा चीज़ें हैं वो किस में होती हैं, रेडियोलॉजी में ज़्यादा चीज़ें किस में होती हैं, जैसे रेडियोलॉजी में फिजिक्स का पोर्शन बहुत आता है, तो वो वाला जो पोर्शन है उस पर थोड़ा सा आप अच्छे से कमांड करना स्टार्ट कर दें, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात आ गई कि अच्छा वैकेंसी के बारे में तो बता दिया, अब तैयारी भी तो करवाओ, तैयारी कैसे करेंगे, है ना। बिना तैयारी के तो सिलेक्शन होगा नहीं, क्योंकि कंपटीशन तो बहुत हैवी होने वाला है, बिल्कुल एकदम लड़ाई लड़नी है यहाँ पे, जंग हमें जीतनी है। तो बिल्कुल भी आप टेंशन ना लें, इस जंग में आपके साथ में testpaperlive हमेशा आपके साथ रहा है और आज भी आपके साथ में है। और इसी के लिए testpaperlive की तरफ से जो फुल कोर्सेज हैं आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं, जहां पे आपको टेक्निकल पोर्शन और साथ ही साथ में जो हमारा नॉन टेक्निकल पोर्शन है, यानी कि आपका मैथ है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, ये सारी सभी जो चीज़ें हैं, यानी आपको ऑलमोस्ट सब चीज़ें जो भी हमें एग्जाम में सिलेक्शन लेने के लिए चाहिए होता है वो सब आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा, ठीक है। हम सिलेबस की बात करें, कंप्लीट सिलेबस कवर होगा। प्रैक्टिस की बात करें, टेस्ट सीरीज आपके लिए अवेलेबल होंगी, पढ़िए, टेस्ट सीरीज दीजिए, एनालाइज कीजिए कि आप कितने पानी में हैं। नॉन टेक्निकल पोर्शन की बात करें, वो भी आपको अवेलेबल होगा। सॉल्व्ड एमसीक्यूज़ की बात करें कि हम लैंग्वेज को नहीं समझ पा रहे हैं, तो वो भी आपके लिए अवेलेबल है, सॉल्व्ड एमसीक्यूज़ भी, ठीक है। नोट्स, नोट्स की बात आती है तो साथ में आपको पीडीएफ नोट्स भी यहाँ पे मिलेंगे, और इसके अलावा जो हमारे पैनल नोट्स होते हैं जहाँ पे बहुत सारी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होती है, तो वो भी आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो गाइस किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, अब कोई भी जो एक्सक्यूज़ है, एक्सक्यूज़ आपका नहीं चलने वाला। पढ़ना है, मेहनत करनी है और सिलेक्शन लेना ही लेना है, ठीक है। ये नहीं सोचना कि 15 सीटें हैं, 30 सीटें हैं, नो, हमें सिर्फ एक सीट के लिए लड़ाई लड़नी है, हमें एक सीट चाहिए, हमें 15 सीटें नहीं चाहिए, हमें तो एक चाहिए, ठीक है। एक भी है तो हम उस एक के लिए भी लड़ाई लड़ेंगे, ठीक है।
और जिन लोगों की तैयारी अच्छे से है, जिन्होंने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं या बहुत अच्छी प्रिपरेशन उनकी हो चुकी है कि जो और एग्जाम्स के लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो गाइज आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज़ यहाँ पे अवेलेबल है। क्योंकि जब तक हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे, हम पढ़ तो लेते हैं बहुत सारा पर प्रैक्टिस नहीं कर पाते, ठीक है, क्योंकि एमसीक्यूज नहीं है हमारे पास में, एग्जाम के अंदर आ रहा है एमसीक्यू, जब तक उस लैंग्वेज को हम नहीं पकड़ेंगे तब तक उस शब्दों का जो जाल है उसको समझना जब तक हम नहीं सीखेंगे तब तक हमारा सिलेक्शन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो हमें दूसरा चांस लेना ही नहीं है, हमें तो फर्स्ट चांस फर्स्ट अटैम्प्ट के अंदर ही चीज़ों को क्लियर कर लेना है, ठीक है। तो उसके लिए टेस्ट सीरीज आप लोगों के लिए अवेलेबल है। 15 टेस्ट सीरीज जो आपके कंप्लीट सिलेबस को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। हर तरीके के माइल्ड, मॉडरेट, हैवी ना हाई, हर तरीके का जो क्वेश्चन पैटर्न है वो वहाँ पे रखा गया है। तो आप लोग टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कीजिए, उनको पढ़िए और उसके बाद में आप टेस्ट सीरीज दीजिए। और फिर जो आपका कॉन्फिडेंस लेवल उभर के आएगा ना कि हाँ मैं अब बिल्कुल रेडी हूँ सिलेक्शन के लिए, तो बिल्कुल आपको सिलेक्शन लेना ही है। और कोर्सेज से रिलेटेड यदि कोई भी प्रॉब्लम आपको आती है, कोई भी अधिक इन्फॉर्मेशन यदि आप चाहते हैं, तो हमारा जो हेल्पलाइन नंबर है, हेल्पलाइन नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। पूरी की पूरी जो आपकी हेल्प है, किसी भी तरीके की हेल्प, वो आपकी टीम के द्वारा की जाएगी, ठीक है। तो गाइज इसी उम्मीद में कि आप जल्दी अब वैकेंसी भी हैं, कोर्सेज भी हैं, बस मेहनत करनी है, बिल्कुल भी डरना नहीं है, घबराना नहीं है। इसी उम्मीद के साथ में थैंक यू सो मच।